गांव चिरेखानी में मुख्य सड़क पूरी तरह खोद दी गई है। ट्रैफिक जाम की वजह से छोटे बड़े हादसे हो रहे थे। विधायक विजय रहांगडाले ने सड़क निर्माण के लिए 15 लाख रुपए मंजूर किए। इस सीमेंट सड़क निर्माण का भूमि पूजन 14 अप्रैल को विधायक विजय रहांगडाले द्वारा किया गया। इस सड़क का निर्माण कार्य अभी पूरा हुआ है, लेकिन ठेकेदार जगने की लापरवाही और लापरवाही के कारण इस सड़क का निर्माण घटिया स्तर का हो गया है। स्कूल के सामने पानी का रास्ता नहीं है, वाल्डे के घर के पास से पानी जाने का रास्ता नहीं है। उनके घर में बारिश का पानी आने का खतरा है और बुद्ध विहार के पास अनियोजित काम ने भी पास में पानी के गड्ढों की संभावना पैदा कर दी है। मठ के कदम गांव के प्रवेश द्वार से लेकर तिरोड़ा तहसील कार्यालय तक गांव की मुख्य सड़क चिरेखानी में है और यह सड़क पिछले दो साल से पूरी तरह खोदी जा चुकी है। इसलिए ग्रामीणों ने तिरोड़ा गोरेगांव विधानसभा क्षेत्र के विधायक विजय रहांगडाले से इस सड़क के निर्माण की मांग की थी। यह ध्यान में रखते हुए 2019 में हमारे स्थानीय कोष से 7 लाख रुपए स्वीकृत किए गए थे और बाकी को 2020 में सड़क निधि की कमी के कारण पूरा करने का वादा किया गया था। लेकिन 2020 में कोरोना वैश्विक महामारी के चलते सरकार की ओर से समय से धन उपलब्ध न होने के कारण काम रुका हुआ था। विधायक रहांगडाले ने तत्काल कार्रवाई करते हुए जिला वार्षिक निधि तीन हजार चौवन में चिरेखानी में शेष सड़क के लिए 15 लाख रुपए स्वीकृत किए और इस कार्य का वास्तविक भूमि पूजन समारोह विधायकों द्वारा किया गया और काम शुरू हुआ। लेकिन ठेकेदार जगने ने सड़क का निर्माण ठीक से नहीं कराया। पानी पास करने के लिए पैर की जगह हिचकी ग्राम चिरेखानी में जिला परिषद स्कूल के सामने एक ओर से दूसरी ओर पानी मोड़ने के लिए ठेकेदार जगने ने सीमेंट रोड के माध्यम से सरल कदम उठाने का शिष्टाचार भी नहीं दिखाया। ठेकेदार ने सड़क के बीचों बीच एक बड़ी पुलिया बना ली ताकि फुटपाथ की जगह पानी गुजर सके। ऐसे में अब यह परेशानी वाहन चालकों के लिए आते जाते हादसे का कारण बन गई है। यहां से आते जाते चालक को गिरने का डर सता रहा है। अगर पगडंडियों को बदल दिया जाता तो खतरा नहीं होता। पैर जमाने की मांग की जा रही है। ब्रह्मदास वालादे के गृह क्षेत्र में होगा जल संचयन। उम्मीद थी कि इस सड़क के बनने से चिरेखानी के लोगों की समस्याओं का समाधान हो जाएगा। हालांकि ठेकेदारों की योजना नहीं होने से बारिश के मौसम में ग्रामीणों की परेशानी और बढ़ जाएगी। ब्रह्मदास वालाड़े के घर के सामने इस सीमेंट रोड का निर्माण करते समय ठेकेदार जगने ने योजना नहीं बनाई थी कि बारिश का पानी कहां से गुजरेगा। ठेकेदार ने वालदे के घर से सटे बोरवेल तक सीमेंट रोड की चौड़ाई बढ़ा दी। ऐसे में अब वालदे के घर में रुका हुआ पानी गुजरने का कोई रास्ता नहीं है, इसलिए बरसात के मौसम में इन परिवारों को काफी बेइज्जती होगी। इस जगह को भी पक्का करने की जरूरत है। हालांकि ठेकेदार जगने ने नाले को जाम कर दिया। बुद्ध विहार के सामने ना कंक्रीट है ना मुरम। ठेकेदार ने बुद्ध विहार के सामने सीमेंट रोड को चौड़ा करने की बजाय वल्डे के घर के पास बोरवेल तक की सड़क को चौड़ा कर दिया। सड़क के दोनों किनारों पर पर्याप्त मात्रा में पिंपल्स की आवश्यकता थी, जबकि बहुत कम मात्रा में मिट्टी मिश्रित पिंपल्स लगाए गए थे। चूँकि बुद्ध विहार के सामने कोई कंक्रीट या मोटरार नहीं रखा गया है, इसलिए बारिश के पानी को बचाने के लिए बिहार की सीढ़ियों के पास पोखर बनने की संभावना है। ग्रामीणों ने मांग की है कि जिम्मेदार अधिकारी और जनप्रतिनिधि सड़क का निरीक्षण कर ठेकेदार जगने के खिलाफ कार्रवाई करे। तिरोड़ा से INBCN NEWS के लिए स्वप्निल सहारे की रिपोर्ट।